नमबस्कार बताईए पूरा इलीगल तरीके से चल रहा था एक्जीट और एंट्री एक ही थी बिल्डिंग यूज पर्मिशन नहीं था जैसे ही गटना गटी पहला रियेक्शन ये था कि ये कॉर्पोरेशन को पता नहीं है परिवारों में इसे कोई कुछ भूलना चाहेगा टियारटी गेम जो चल रहा था उसमें मेरी सोटी बेन 19 की थी वो जोग पर रही थी वहाँ और उसमें मैं दो तीन बार गई थी वहाँ फाइर सेप्टी का कोई भी समान नहीं था कोई फाइर सेप्टी नहीं थी कोई हमारा घरा कि किसी ने हमने हमें कैसे बोला भी नहीं क्या कैसे हो आपका सर्जन चला गया उसके बारे में भी किसी ने कोई नहीं बोला यह कोई गैस था या क्या था यह किसके कारण हुआ बिजली के कारण हुआ था इसमें पंद्रा सो लीटर तो पेले सर वहाँ पेट्रोल था, 2000 लीटर एरोसिन था सबका यह कहा है कि तो ब्रश्काचार की वज़े से यह पूरा कांड हो रहा है तो यहां इंजस्टीस और करप्शन यह दो बहुत बड़ा इश्यू है तो फाइर ब्रिगेड कितने टाइम में आई? एक घंटे में, कंग्रेस पार्टी क्या कर रही है इन लोगों के लिए? हमने घरबर के एक पेंपलेट्स बाते है राजकोट में जिसमें यह विक्टीम्स के न्याई की मांग उठाई है So we'll keep on pressurizing government to act and to give the justice sir हमें पूरा pressure डालना चाहिए कि यह काम हो जाए Fair Independent Investigation जल्दी से जल्दी उसका outcome आना चाहिए मुझे लगता है अगर हम pressure डाल के compensation बढ़ा सकते हैं तो वो अच्छा होगा और मेरे लाइक कोई काम हो तो आप मुझे बता दीजिए अगर आप चाहते हो तो हम Parliament में उठा सकते हैं अभी session आ रहा है वहां भी उठा देंगे वहां उससे भी pressure बन जाएगा